हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Part 2 लेकर आए हैं माउंटेन पासेस और जोत का। तो हमने जो लास्ट वीडियो हमने अपना ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन पे छोड़ा था, आज उसके आगे से कंटिन्यू करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन से। हमारा ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन है खारदुंगला इज़ इन, अब ऑप्शन है चंबा, लाहौल एंड स्पीति। इसका आपका आंसर है लाहौल एंड स्पीति। तो खारदुंगला पास आपका कहाँ पड़ता है? लाहौल एंड स्पीति में। Altitude of Khardungla is 6127 metres या 5127 मीटर्स। तो इसका आपका सही जवाब है 6127 metres. Question number 28, Bashlio pass is in Chamba या कुल्लू। अभी जो बशलियो पास है हमारा, ये पड़ता है हमारा कुल्लू में। तो आपको खारदुंगला पता लग गया, ये लाहौल स्पीति में पड़ता है, और बशलियो पास जो है ये हमारा कुल्लू में पड़ता है। आगे देखते हैं question number 29, altitude of Bashlio pass 3277 metres या 2200 मीटर्स। तो इसका सही जवाब है आपका 3277 मीटर्स। फिर है आपका question number 30, Bhringta pass is in district. Bhringta pass कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, कुल्लू में या लाहौल में? तो इसका सही जवाब है आपका कुल्लू में। आपका बशलियो पास भी कुल्लू में था और भ्रिंगता पास भी आपका कुल्लू में है। ये I think error है, इसको छोड़ दीजिए। Question number 31, Jalori pass is in district Chamba या कुल्लू। अब जलोरी पास कहाँ है? ये भी कुल्लू में है। तो आपके कुल्लू में तीन पासेस आ गए अभी तक। एक आपका बशलियो पास आ गया, एक आपका भ्रिंगता पास आ गया और तीसरा आपका जलोरी पास आ गया। आगे बढ़ते हैं। Question 32, altitude of Jalori pass. आपको पता होना चाहिए पास जो होता है इसे ही जोत भी बोला जाता है। तो altitude of Jalori pass is 3135 metre या 2250 मीटर। इसका आपका सही जवाब है 3135 metres. Question number, question number 33, altitude of Bhringta pass. Bhringta pass का एल्टीट्यूड कितना है? 4058 मीटर्स या 3058 मीटर्स। तो इसका आंसर है 3058 metres. Question 34, Sach pass has an altitude of 4414 metres या 2405 मीटर्स। इसका सही आपका जवाब है 4414 मीटर्स।
क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखते हैं, सच पास इज़ इन। यहाँ पर ये कुछ गलती से मिस्टेकनली टाइप हो गया था तो आप इसको अवॉइड करें। इसके ऑप्शन है लाहौल या पांगी एरिया इन चंबा। तो क्वेश्चन थर्टी फाइव का जो आपका आंसर होगा वो है आपका Pangi area in Chamba. Sach pass आपका कहाँ पड़ा? पांगी एरिया इन चंबा में। ठीक है, फिर आप क्या आ गया ये question number thirty six. Next question thirty six, question number thirty six, Thanesar Jot is in district. Option Una या कांगड़ा। तो इसका सही जवाब है आपका कांगड़ा में। थनेसार जोत कहाँ है? कांगड़ा में। Question thirty seven, altitude of Thanesar Jot is four thousand sixty five metre या थ्री थाउजेंड सिक्सटी फाइव मीटर। इसका आंसर है four thousand sixty five metre. Question thirty eight, Dhankal Jot is in district. Dhankal Jot जो है ये कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? कांगड़ा में या किन्नौर में? तो इसका सही जवाब है आपका कांगड़ा में। Altitude of Dhankal Jot is one thousand nine hundred thirty six metre या three thousand nine hundred and thirty six metre. इसका सही जवाब है three thousand nine hundred and thirty six metre. Question forty, Hamta pass is in. ये क्वेश्चन काफ़ी बार रिपीट किया गया है और एग्जाम्स में पूछ लिया जाता है। तो इनको जितने भी ये पासेस हैं इनको आपको एक तरीके से रिवाइज, रट्टा, निमोनिक बना के याद रखो, जैसे भी याद रखो, बट ये याद रखो क्योंकि पासेस एग्जाम्स में पूछे ही जाते हैं। सिरमौर या कुल्लू। अब हमटा पास आपका कहाँ पर है? ये है आपका कुल्लू में। Question forty one, altitude of Hamta pass one thousand two hundred sixty eight metre या four thousand two hundred and sixty eight metre. इसका सही जवाब है four thousand two hundred and sixty eight metre. अब altitude of Duggi Jot in Lahaul and Bharmour is. Duggi Jot जो है वो लाहौल एंड भरमौर में पड़ती है, ये तो उन्होंने बता दिया। अब इसका जो एल्टीट्यूड है वो फिफ्टीन थाउजेंड एटी फीट है या eleven thousand two hundred and eighty feet. तो इसका आपका सही जवाब है fifteen thousand and eighty feet. Rohtang pass remains open for vehicular traffic during the month of. जो रोहतांग पास है ये किस कौन से महीने के दौरान खुला हुआ होता है? जून टू अक्टूबर या अक्टूबर टू मार्च। इसका सही जवाब है आपका जून टू अक्टूबर, क्योंकि इसके बाद अक्टूबर के बाद आपका स्नोफॉल होना स्टार्ट हो जाता है और ये आपका काफ़ी टाइम तक जनवरी फरवरी मार्च तक बंद रहता है।
Question 44, the important passes of Great Himalayan and Zanskar range remain close from December to March. Some of these passes are. अब अभी हमने पढ़ा कि रोहतांग पास आपका बंद हो जाता है फॉर फ्यू मंथ्स। उसी के साथ साथ ये ग्रेट हिमालयन जो आपकी मेन हिमालयन रेंज है और ज़ंस्कार रेंज, इन दोनों में जितने पासेस हैं ये, ये सारे लिस्ट है हमारे पास और ये सारे के सारे दिसंबर टू मार्च बंद रहते हैं। क्रांगला, बारालाचा, परांग, पीन पार्वती, रोहतांग, रोहतांग अभी हमने पढ़ा, मनीरंग, गुमरांग, शोलारुंग, तकलिंगा, शिंगोला, कुंजुम। इसका आंसर है ऑल आर करेक्ट। ये सारे जितने पासेस हैं ये सारे के सारे बंद हो जाते हैं ड्यूरिंग विंटर सीजन और ये दिसंबर से मार्च तक बिल्कुल क्लोज रहते हैं। देखते हैं question number 45, which of the following passes and their heights are correct. Kalicho pass Lahaul Spiti and Bharmour में पड़ता है, 4803 मीटर्स इसकी हाइट है। चौबिया पास पांगीधार लाहौल एंड भरमौर में पड़ता है, 4966 मीटर्स इसकी हाइट है। कुक्ती पास लाहौल स्पीति भरमौर 5040 मीटर्स। मनकियानी पास 4250 मीटर्स। क्वेश्चन के फॉर्म में दिया गया है इसीलिए इसका ऑप्शन 5 जो है ऑल आर करेक्ट है। नेक्स्ट देखते हैं question 46, low passes in outer hills are called. अब एक हो जाते हैं आपके इनर हिल्स, एक हो जाते हैं आपके आउटर हिल्स जो शिवालिक रेंज में पड़ जाते हैं आपके बेसिकली। बाकी इनर हिल्स आपके आ जाते हैं जो ग्रेट हिमालयन रेंज के उसमें पड़ते हैं, रेंज में, रीजन में। फिर जो पासेस यहाँ पर निकलते हैं आउटर हिल्स में, इनको मालास बोला जाता है या गालास। तो इसका सही जवाब है गालास। Question number 47, high passes are also known by the name. अब जो हाई एल्टीट्यूड वाले जो पासेस जो मेन ग्रेट हिमालयन रेंज में जो पासेस पड़ते हैं उनको और किस नाम से जाना जाता है? तो उनको जाना जाता है जोत से भी और ला से भी। मतलब आपके पास जो हम बोलते हैं ये ला, जैसे शिगरीला और जोत, बिलई जोत, ये तीनों के तीनों का मतलब जो है वो सेम है। Question number 48, Dulchi pass is located on the border of Kullu and Mandi. आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए ये ट्रू है या फॉल्स है। क्वेश्चन 48 का आप आंसर बताएँगे कि ट्रू है या फॉल्स है, ये मैं आप लोगों पे छोड़ता हूँ। बढ़ते हैं आगे। Question 49, Bhim Kasutri pass is located on the border of Kangra and Chamba. ये बिल्कुल सही है, इसका आंसर है true. Question 50, which of the following statement about passes are correct. वैसे इसमें सभी करेक्ट होंगे, सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, इसको इसी फॉर्म में लिखा गया है।
Rasol Jot in Kullu is at an altitude of 3280 meters. Correct. Baralacha Pass 4890 meter passes in high Himalayas and both flags is located in Zanskar range connecting Lahaul in Himachal to Ladakh in Jammu and Kashmir. Correct. Jalori Jot 3135 meters is located in Kullu. ये हमने अभी ऊपर करके आए हैं, तो this is also correct. Answer है ऑल आर करेक्ट।